चंडीगर चेटशाड मामले में विकास बराला के आरोपी पाये जाने के बाद सुभाश बराला पर भी कटाक्ष होने चालू हो गए हैं हम आपको बता दे कि कुरुक्षेत्र से बीजेपी सांसद राजकुमार सैनी ने सुभाश बराला पर कटाक्ष किया है वहीं अशोक तवर ने पुलिस पर लीपा पोदी के आरोप लगाए हैं हरियान बीजेपी अध्यक्ष सुभाश बराला के बेटे पर लगे चेटशाड और अफरन की कोशिश के आरोप के बाद मुश्किल के दौर से गुजर रहे हैं इस वारदात में बेटे के आरोपी बनाये जाने के बाद बराला विपक्षी दलों के साथ अपनी पार्टी के नेताओं के निशाने पर आ गए हैं पार्टी के अंदर बराला के खिलाफ आवाज उठाने वालों में सबसे आगे कुरुशेतर के सांसर राज कुमार सैनी है इस तीफे की मांग के बाद सैनी ने बराला के पारिवारिक प्रिश्ट भूमी पर हमला बोला उन्होंने कहा कि बेटे की हरकत की प्रिश्ट भूमी पारिवारिक है उन्होंने बराला परिवार के पिछले कार नामों का हवाला देते हुए कहा कि जैसी बेल होगी उस पर वैसे ही फलाएंगे वही प्रदेश अध्याष अशुक्तवर ने चंदिगर पुलिस पर सरकार के दबाव में काम करने का आरोप लगाया उन्होंने कहा कि पुलिस लीपा पोती में लगी है कॉंग्रिस वर्निका कुंट्रू को इंसाफ दिलाने और बराला के इस्तीफा देने तक आंदूलन को करती रहेगी विपक्ष में कॉंग्रिस उनके साथ है और हमने धरने परदेशन से लेकर के मशाल जलूस और उनके सपोर्ट में जो भी हम कर सकते थे वो हमने प्रियास किया और यह लड़ाई जारी रहेगी जब तक जब तक वर्निका को नयाई नहीं मिल जाता और जो बराला साब है जिनके पोस्टरों से अभी फोटो गायब खुद वीजेबी ने कर दिये जब तक वो पदसे मुक्त नहीं हो जाते पदसे वो इस्तिफा नहीं दे देते या उनको उठा नहीं देते विपक्ष और पार्टी के अंदर से बराला की स्तिफे की मांग उठने के बावजूद पार्टी मामले में चुप्पी साधे हुए है पार्टी बराला की स्तिफे को लेकर अपना पत्ता नहीं खोल रही है वहीं बराला भी अपने स्तिफे पर कुछ भी बोलने के लिए तया नहीं है मैं